तो फाइनली गाइस हम लोग battle 200 पे आ चुके हैं dark queen tower के। अब एक बार हम लोग यार जल्दी से इक्विपमेंट्स को देख लेते हैं एंड उसके बाद हम लोग बैटल को स्टार्ट करते हैं। ठीक है गाइस, तो let's do this. ठीक है, तो ये है क्वांची। तो पहला तीन स्पेशल अटैक मेरा वेस्ट होने वाला है, क्योंकि अगर इसको हम ज़्यादा डैमेज करेंगे तो हम ही को डैमेज होगा। और हाँ गाइस, हम हॉर्स स्टेंस यूज़ कर रहे हैं जिससे मेरा पावर जनरेशन काफ़ी ज़्यादा तेज हो गया है। और हम मरे। ओके, ऑलमोस्ट डेड। अच्छा, हम ब्लाइंड हो चुके हैं। सेट नहीं हुआ। आ, ये अच्छा नहीं है, हर बार ब्लाइंड अप्लाई है मेरे ऊपर। हालांकि हम हील हो रहे हैं बट बहुत थोड़ा थोड़ा। निकलो यहाँ से यार। ऐसे ही धीरे धीरे S P one S P two करना होगा। और फिर से नहीं हुआ। नाइन्टी परसेंट के ऊपर करना थोड़ा हार्ड है, स्पेशली रात के टाइम पे। ठीक है, डैमेज तो काफ़ी सही हो रहा है। कवाल का हेल्थ इतना कम कैसे हो गया? कवाल को तो शायद हम एक बार भी मतलब यूज़ किए नहीं थे। क्या बात है यार, रेवेनेंट दोनों कैरेक्टर्स के ऊपर आ गया, मतलब ये हम एक्सपेक्ट नहीं किया था यार। ये कहाँ से आ गया? और ये मरी। चलो फिर ये एक्स एक्स रे। अब एस पी टू सेट यार, अब एस पी टू बच गया। अगर हम टाइम पे ब्लॉक नहीं करते ना तो इसका काम तमाम हो जाता यार। सेट हम क्लिक कर दिए थे लेकिन काफ़ी लेट हो चुका था, टाइम ख़त्म हो गया था मेरा।
कोई बात नहीं, इस ट्राई के अंदर शायद क्लियर हो जाएगा, इसलिए हम सोच रहे हैं कि अरे नहीं होगा, दोनों फुल हेल्थ में हैं। हमको लगा इनका हेल्थ थोड़ा कम हो गया होगा, लेकिन नहीं, इनका हेल्थ तो मैक्स है। पहले चार बार तो ये हमको हाँ इसी तरह स्टन करने वाली है। और ये भी है इनके पास, है ना, पावर जनरेशन बूस्ट है बोल के काफ़ी ज़्यादा हेल्प हो रही है। इसके अंदर ज़्यादा डैमेज करना काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। चलो कवाल के थ्रू हम थोड़ा एस पी टू करते हैं। Okay, she is almost dead. Set, unblock नहीं हुआ। एस पी वन से हम इसको कर देंगे क्रिपल, और अब ये अपना स्पेशल अटैक यूज नहीं कर सकती। हमको लगता है इसके ऊपर, एक सेकेंड, हमको लगता है इसके ऊपर हम ये कर सकते हैं ब्रूटैलिटी, क्योंकि इसका हेल्थ बहुत ज़्यादा है। नहीं, कवाल थोड़ा टाइम लगा, लगा दिया था आने में। स्कॉर्पियन मैक्स आउट नहीं है, लेकिन फिर भी कितना ज़्यादा डैमेज हो रहा है। कम ऑन कवाल, ठीक है, शी इज ऑलमोस्ट डेड। तो हम सोच रहे कि अब वेट करते हैं और हम मर जाते हैं। एस पी टू काफ़ी ज़्यादा डेंजरस था इसका। ओके, थोड़ा टाइम पास कर लेता है क्योंकि इसका हेल्थ है, मतलब वन हिट में तो ये वैसे भी डेड होगी नहीं। चलो अब हम लोग करेंगे सिंडल से, सिंडल के ऊपर ब्रूटैलिटी। हालांकि ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की है क्योंकि सिंडल बार बार स्टन कर देती है, तो थोड़ा डेंजरस हो सकता है, लेकिन ट्राई करके देखते हैं। अगर हो गया तो ठीक है, नहीं हो गया तो कोई बात नहीं। तो हमें चाहिए सिंडेल, और सिंडेल का अटैक काफ़ी ज़्यादा कम है, तो वो शायद यही लास्ट में होगी।
फ्यूजन 14 थोड़ा डेंजरस है नहीं? ऐसा करते हैं ना गाइस, हम क्या बोलते हैं, रेन से करते हैं ब्रूटैलिटी। रेन का भी ब्रूटैलिटी इक्विपमेंट है मेरे पास। कैरेक्टर्स, रेन यहाँ नीचे कहीं होना चाहिए। ये रहा रेन, और ये पहला इक्विपमेंट और ये दूसरा इक्विपमेंट। अब इसके ऊपर हमको टावर इक्विपमेंट देना होगा, जिससे ये थोड़ी देर सरवाइव करेगा और तुरंत मरेगा नहीं, क्योंकि टैग इन करने के बाद सिंडल मेरे ऊपर अटैक करेगी, तो हमको सरवाइव करना है उस अटैक को। आ, ये ना एक वेपन चाहिए अनब्लॉक करने के लिए। आ, चलो अब ठीक है। और यहाँ पे ये अटक गया, चलो हो गया। तो हम टैग इन करने के बाद अब ब्रूटैलिटी ट्राई करेंगे। शुरू में ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि शुरू में इसके पास सील्ड नहीं होगा, और जब हम टैग इन करेंगे तो मेरे पास एक सील्ड आ जाएगा, तो अगर हम स्टन भी हो जाता है तो हम सर्वाइव कर सकते हैं। हम कवाल को तो नहीं हटाए ना? नहीं, हम कवाल को नहीं हटाए। चलो ठीक है, तो हम स्टन होने वाले हैं नहीं, पहला ट्राई में नहीं हुआ। कवाल कवाल, एक सेकेंड। ओ अच्छा सॉरी, गलत रेन, गलत गलत रेन, गलत रेन। हम निकलते निकलते प्लीज नहीं, बच गए बच गए बच गए। हम दूसरा रेन ले लिया, मतलब मेरे को कोई और रेन लेना था, M K eleven rain, but हम गलती से इस रेन को ले लिया। ओ माय गॉड सेट यार, बैड लक गाइस, बहुत बैड लक। ठीक है रुको, फिर से ट्राई करते हैं, ठीक है कोई बात नहीं, एक दो ट्राइज एक्स्ट्रा वे मतलब वेस्ट होने वाला है, बट कोई बात नहीं। हमें चाहिए एम के इलेवन रेन, ठीक है, और ये क्लासिक रेन है, मतलब यही मिस्टेक हो गई मेरे से। एम के इलेवन रेन, हाँ अब ठीक है। अब बस इसमें इक्विपमेंट लगाना होगा, एक अनब्लॉकेबल गियर, और वो सील्ड कहाँ पे है, यहीं कहीं पे थी यार, मतलब ढूंढने में भी टाइम लगता है। ये रहा। अब रेन का ब्रूटैलिटी इक्विपमेंट, एक सेकेंड यार, ये क्या है? ओह सॉरी, वही थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। एक सेकेंड, इसको यहाँ रखते हैं और इसको यहाँ रखते हैं ना। अब ठीक है गाइस, अब हमें कोई भी दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि रेन के पास शील्ड भी होगा, प्लस रेन अगर स्टन हो जाता है तो कवाल स्टन हटा देगा, तो दिक्कत की कोई बात नहीं है। इस बार तो हो ही जाएगा। चलो हो जा, नहीं हो पाया पहली बार में। कवाल प्लीज हेल्प मी, हो जा। भाई साहब हिसाब गड़बड़ है, हम निकलते हैं गाइस। इसके बाद अभी फिर से अटैक इन करेंगे, तब मेरे पास फिर से शील्ड आ जाएगा, तब हो सकता है शायद। चलो अब फिर से ट्राई करते हैं। कम ऑन, गिन के पांच ही बार कर सकती है, लेकिन तीन बार पहले कर ली। यार ये कर क्यों नहीं पा रहा है यार, हमको निकलना होगा। ठीक है, स्पेशल एंडिंग तो हम सिलेक्ट भी करके रखे हैं, बट हो क्यों नहीं रहा है? देखा, शील्ड बचा लिया ना, प्लीज। ओह कम ऑन यार, बचा लिया बचा लिया। रेन का पैसिव रेन को बचा लिया। ऑलमोस्ट डेड है यार मैं कैरेक्टर। रेन प्लीज यार ऐसा मत कर, करने दे। अबे हो क्यों नहीं पा रहा है? हमको अपना इक्विपमेंट चेक करना पड़ेगा गाइस। कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है। और ये डेड हो जाएगी, ये डेड है, ये बच नहीं पाएगी। हम समझ नहीं पा रहे, हम ब्रूटैलिटी कर क्यों नहीं पाए? दोनों ब्रूटैलिटी इक्विपमेंट ही तो था। हमको एक बार देखना होगा। ठीक है, कैरेक्टर तो बहुत अच्छा मिला, बट हमको ब्रूटैलिटी करना था यार, हुआ क्यों नहीं? हमको एक बार चेक करना होगा। मल्टीपल टाइम्स ट्राई किया, बहुत बार, ये हो क्यों नहीं पाया, हम ये समझ नहीं पा रहे। ठीक है, ये पहला सेट है।
और ये दूसरा सेट है यार, तब हो क्यों नहीं रहा, तुम समझ नहीं पा रहे। अ, एक सेकेंड, स्पेशल एंडिंग भी सेट है, बट इससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं क्योंकि क्या बोलते हैं आखिरी कैरेक्टर के ऊपर हम लोग ब्रूटैलिटी कर सकते हैं अगर स्पेशल एंडिंग हम टैलेंट सेलेक्ट नहीं भी करते हैं तो। लेकिन टैलेंट भी यहाँ सेलेक्ट है बट हुआ नहीं, पता नहीं गाइज, हो सकता है कोई ग्लिच है, जैसे कि हॉर्स स्टैंस का ग्लिच है, हो सकता है ब्रूटैलिटी नहीं होने का ग्लिच है, है ना, क्योंकि हम बहुत बार ट्राई किया यार, एक बार दो बार नहीं तीन, मतलब मल्टीपल टाइम्स ट्राई किए, क्लासिक रेंज से भी ट्राई किया और एम के इलेवन रेंज से तो हम बहुत बार ट्राई किया बट हुआ नहीं। एनीवेज गाइज, आज की वीडियो को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं और फिर आपसे मिलता हूँ मैं किसी नई वीडियो के साथ।